Hello friends, RBW fashion में आपका स्वागत है। मैं आज आपको readymade saree banana सिखाऊंगी। चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। हमें इस प्रकार की साड़ी की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए, इसे इस प्रकार से खोल लेना है। कौन सा हिस्सा नीचे आएगा वो भी देखना है। ये साड़ी का पीछे का हिस्सा है और ये साड़ी का पल्लू है। साड़ी के पीछे वाले हिस्से से स्टार्ट करेंगे, जो पेटीकोट में अंदर फोल्ड किया जाता है। यहाँ पर चार इंच की दूरी पर आपको निशान लगाना है। ये आपको जहाँ पर पटली स्टार्ट करते हैं वहाँ तक लगाना है। पल्लू आप आपके अनुसार ले सकते हो। मैं ये पूरा इंच टेप एक, ये देखिए पूरा एक इंच टेप लास्ट तक मैंने नाप लिया है। फिर इसके बाद में इस प्रकार से मैंने इतना नाप लिया है। ये लगभग सवा दो मीटर है। सवा दो मीटर का पल्लू लिया है मैंने पूरा। आप जितना भी पल्लू लेते हो उससे निशान लगा लीजिए। सवा दो पर आप सवा दो पे डायरेक्ट भी ले सकते हो। अब यहाँ पर ये निशान पे ध्यान रखना है, यहाँ पर अपनी लास्ट पटली आएगी। ये इतना यहाँ से कटिंग करेंगे। ये सब कट करते जाना है। ये अभी निशान लगा रहे हैं, फिर इसे कटिंग करना है। पूरे इस पर निशान लगा लेंगे चौक से, मेजरमेंट भी करते जाएंगे। अब इसे कट कर लेंगे। पल्लू तक कट करना है जहाँ पे जो निशान लगाया था। बहुत ही अच्छे तरीके से readymade saree बनकर तैयार होगी। पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, बीच-बीच में स्किप करके ना देखें, जिससे आप, जिससे कि आप मेन पार्ट मिस कर दोगे, इसलिए लास्ट तक देखिएगा। पल्लू तक आप कट करते जाना है।
ये देखिए जहाँ पे पल्लू के लिए निशान लगाया था वहाँ तक आ चुके हैं कट करते हुए। अब इतना थोड़ा सा डेढ़ इंच का हिस्सा छोड़ देना है। मैं आपको अब इंच टेप से बताती हूँ, डेढ़ इंच हिस्सा छोड़ देना है। जितनी साड़ी लपेटी जाती है पेटीकोट पे स्टार्टिंग में उतने पे निशान लगाएंगे। वो कमर के हिसाब से होता है। मैं पैंतालीस इंच पर निशान लगा रही हूँ। ये देखिए, आपको भी इसी पर लगाना है पैंतालीस इंच पर। और बारह इंच की एक पटली है, तो पैंतालीस इंच पर निशान लगाया था, उस डॉट पर रखकर बारह इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए, अब बारह इंच पर निशान लगाना है, फिर उस डॉट पर रखना है, फिर बारह इंच पर निशान लगाना है। ऐसे निशान आपको लगाते जाना है पटली के लिए। जहाँ तक पल्लू का हिस्सा आ जाए वहाँ तक लगाते जाना है। इधर भी लगाना है बारह इंच पर। ये पल्लू का हिस्सा है। अब इसे जोड़ते जाना है डॉट से डॉट, इस प्रकार से आप जोड़ते जाइए। ये देखिए, बहुत इजीली पटली बन जाएगी। इस प्रकार से फोल्ड करते जाना है और अब इसे पिनअप कर लेंगे। ये इस प्रकार से पिनअप कर लेना है। इस पर सिलाई भी लगाना है। पहले तो पिनअप कीजिए, इसे अच्छे से जमा लेना है। ये वीडियो मैंने किसी के रिक्वेस्ट पर बनाया है। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी कुछ पसंद आएगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये जो पल्लू है इसको इस प्रकार से सिलाई करेंगे। कम से कम सवा दो इंच है ये। इस प्रकार से पट्टी लगाना है। अब इस पर सिलाई करेंगे। पीछे के हिस्से से सिलते हुए जाना है। ये पीछे का हिस्सा है। अब इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। आराम आराम से सिलाई लगाना है क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटा हो चुका है। ये हेवी साड़ी है ज़रा। अब ये हिस्से को आपको सेम इसी प्रकार से करना है। अच्छे से पटलियाँ जमा लेना है।
पहले सिलाई लगा लिए, अब इस पल्लू को लगाएंगे अंदर। एक अंदर और छोटी वाली प्लेट ले लेंगे और इस प्रकार से पल्लू वाले हिस्से को आपको रखना है। ऊपर से सवा इंच ऊपर रखना है। देखिए मैं आपको उसका मेजरमेंट करके बताती हूँ। सवा इंच एक्स्ट्रा रखना है। सुई को इस प्रकार से अंदर डालिए और इधर सिलाई लगाना है आपको। इस प्रकार से आपको इसे मोड़ लेना है ये और इधर सिलाई लगाना है। पटलियों को छोड़ देना है, थोड़ा आगे पीछे कर लेना है पक्की सिलाई। अब इस साड़ी पर जो हमने पट्टी काटी थी वो लगाएंगे। इस प्रकार से आपको अब ये पट्टी रखेंगे। अब सिलाई करेंगे। इस प्रकार से आपको सिलते जाना है। इस प्रकार से आपको सिलाई करते जाना है। आपको अगर ये वीडियो ज़रा भी कुछ पसंद आया प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। यहाँ पे थोड़ा मोटा कपड़ा है तो आप आराम आराम से चलाइएगा।
डेढ़ इंच पर आपको इस पट्टी को कट कर लेना है। अब इसे एक फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा लेंगे, कट कर लेंगे। यहाँ पर आपको मशीन बहुत आराम से चलानी है क्योंकि यह बहुत ज़्यादा ही मोटा हो जाता है। अब इसे आपको इस प्रकार से सुई को अंदर डालना है और इधर मोड़ लेना और सिलाई लगा लेना है इस पट्टी पर। अब इसे फोल्ड करेंगे। देखिए कितने अच्छे तरीके से पटली पर सिलाई लग चुकी है। अब ऐसा मोड़ना है और सिलाई लगा लेना है। ये पट्टी की कम से कम लंबाई मैंने सवा इंच पर मोड़ा हुआ है। अब सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। ये बेल्ट सवा इंच का है। देखिए सवा इंच का बेल्ट है। पूरे लास्ट तक ऐसी सिलाई लगाते जाना है। आप इस प्रकार की बच्चों के लिए भी साड़ी बना सकते हो। अब सिलाई लग चुकी है इसके ऊपर। अब इसके ऊपर भी सिलाई लगाएंगे। देखिए कितने अच्छी तरीके से सफाई दिख रही है, बहुत ही अच्छी दिखती है। मैं आपको ये साड़ी पहनकर भी दिखाऊंगी।
साड़ी के ऊपर हुक लगाएंगे, जो बड़े हुक होते हैं। आप जब भी साड़ी को इस प्रकार से बनाओ तो पल्लू को आप पहले इसे डालकर देख लीजिए कि आपको कितना पल्लू आप लेते हो। सबका अलग-अलग लेने का तरीका होता है, तो आप वहाँ पे ऐसे मेजरमेंट कर लीजिएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर दिख रही है साड़ी। ये जो हुक है मैंने पैंट के निकाले हुए हैं, आप इसे ऐसे खोल लीजिए। पुरानी पैंट के हुक निकाले मैंने ये, अभी जो शॉप वगैरह बंद है इसलिए मैंने पुरानी पैंट के निकाले हैं। थोड़ी दिक्कत आ सकती है अब इसे लगाने, थोड़ा फिर भी लग जाते हैं। ये देखिए इजीली लग जाते हैं ये, थोड़ा आराम से ही लगाना इन्हें। ये देखिए ये लग चुका है एक हुक, बहुत टाइट रहता है ये भी। अब दूसरा बीच में लगाना है, ये नाप लेना है। आप इतनी दूरी पे लगाना, जितनी दूरी पे मैंने लगाया है आप उतनी ही दूरी पर वो दूसरा हुक लगाइए। ये देखिए आपको तैंतीस इंच की दूरी पर दूसरा हुक लगाना है। ये कमर के हिसाब से रहता है। अब इसको आई लगाएंगे। ये भी मैंने पैंट की ही निकाली है, पुरानी पैंट की। इसे डायरेक्ट लगा लेना है, ऐसे होल करना है। ये, ये देखिए, आपको अगर ये नहीं लगाना समझ में आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, मैं आपको वापस से बताऊंगी इसे किस प्रकार से लगाना है। ये देखिए इसे यूँ दबा लीजिए प्लायर की मदद से, आराम आराम से। अब ये लास्ट एक और हुक लगाना है। ये देखिए इधर होगा अटैच। अब इधर लास्ट में लगाना है, इधर। इसकी मैं दूरी आपको नाप के बता देती हूँ कितनी दूरी पर लगाएंगे दूसरा वाला हुक। ग्यारह इंच की दूरी पर लगाया है दूसरा हुक।
ये देखिए इस प्रकार से आएगा ये फोल्ड। ये निशान लगाना है दोनों साइड पे। अब इसे भी खोल लेंगे। इस प्रकार से इधर भी सेम उसी प्रकार से लगाना है। ये इजीली अंदर चला जाता है कपड़े के। और इसे फोल्ड कर दीजिए और दबा लेना है। साइड पे हुक लगाएंगे। अब इधर हुक लगाएंगे, सेकेंड हुक लगा दें, वहाँ पे कट लगाएंगे हल्का सा। अंदर के साइड ही कट लगाना है, बाहर के साइड नहीं कट लगाना है। ये ये देखिए इस प्रकार से, क्योंकि ये हुक अंदर से लगेगा इसके। ये देखिए आप हल्का सा इसको चौड़ा कर लीजिए और ये हुक इस प्रकार से आपको अटैच करना है। आपको अगर ये हुक ऐसा ना लगाना है तो आप डायरेक्ट भी लगा सकते हो। इस प्रकार से लग चुका है इजीली। ये देखिए लग चुका है ये। प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, जिससे कि मेरा मोटिवेशन बढ़ता रहे लाइक से। ये ये हुक लगा है, ये फर्स्ट हुक, ये लास्ट वाला हुक। अब मैं आपको ये साड़ी पहनकर भी दिखाऊंगी। देखिए ये पल्लू है, ये पटली का हिस्सा है इधर, और हमने दो हुक लगाए हुए हैं। अब इसे इस प्रकार से रखिए, पीछे से अच्छे से साड़ी का कपड़ा ले लीजिए और इस फर्स्ट वाले हुक में लगाना है इस प्रकार से, और फिर सेकंड वाले हुक में। ये बहुत ही अच्छे से फिट बैठती है साड़ी। और पल्लू को इस प्रकार से आप ले लीजिए। बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है साड़ी का। Thank you so much friends, keep watching. Please comment करके बताना मुझे।